हेलो दोस्तों, मैं युग एक बार फिर से एक नई वीडियो के साथ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आपने देखा होगा कि अगर हम किसी भी मेटल वर्क पीस की angle grinder से cutting या फिर grinding करते हैं तो उस वक्त क्या होता है कि स्टील की cutting या फिर grinding करने की वजह से उससे बहुत सारी चिंगारियां निकलती हैं। बट क्या आपने कभी सोचा है कि उन चिंगारियों से हमारी स्किन जलती क्यों नहीं है? तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि आखिर cutting या फिर grinding करते वक्त उससे निकलने वाली चिंगारियों से हमारी जो स्किन है वो जलती क्यों नहीं है। तो आइए बिना टाइम को वेस्ट किए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, उन चिंगारियों से ना जलने के पीछे का जो लॉजिक है वो बहुत ही सिंपल सा है। एक्चुअली क्या होता है कि जब हम angle grinder से किसी स्टील की cutting या फिर grinding करते हैं तो उस प्रोसेस में उस स्टील की सरफेस से बहुत ही छोटे-छोटे साइज़ के पार्टिकल निकलते हैं और साइज़ में छोटे होने की वजह से क्या होता है कि वो जो पार्टिकल हैं वो हीट को बहुत ही कम एब्जॉर्ब कर पाते हैं और यही रीज़न है कि वो छोटे-छोटे जो पार्टिकल हैं वो दिखने में भी कम हीट को एब्जॉर्ब करके ही बहुत जल्दी रेड हो जाते हैं, यानी कि लाल हो जाते हैं। और हमें देखने में भी यही लगता है कि ये जो चिंगारियां हैं वो हमारी स्किन को जला देंगी। बट इन प्रैक्टिकल क्या होता है कि ये जो छोटे-छोटे पार्टिकल होते हैं वो इतनी हीट को नहीं एब्जॉर्ब कर पाते हैं, जिससे कि जब वो हमारी बॉडी के कांटेक्ट में आते हैं तब वो हमारी स्किन को जला सकें। और यही रीज़न है कि जब वो चिंगारियां हमारी बॉडी के कांटेक्ट में आती हैं तो वो चिंगारियां हमें सिर्फ एक गर्माहट का फील कराती हैं, ना कि हमारी स्किन को जलाती हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि अब आपको ये कॉन्सेप्ट पूरा अच्छे से क्लियर हो गया होगा और नेक्स्ट टाइम अगर आपसे कोई ऐसा सवाल करता है तो अब आप उसका आंसर बता सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करके चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching.